आपने कभी ये सोचा है कि ठंडी में नदियों का पानी पूरी तरह जम जाता है तो ऐसे में मगरमच और घडियाल जैसे जीव कहां जाते होंगे और जिन्दा रहने के लिए क्या करते होंगे दरसल दोस्तों घडियाल और मगरमच जैसे जीव अपने शरीर का टेंप्रेचर और मेटाबॉलिजम को पानी के अंदर अपने हिसाब से सेट कर लेते हैं और अपने शरीर को बर्फ में जमने के लिए छोड़ देते हैं दरसल मगरमच गोल्ड ब्लेड़ेड एनिमल्स होते हैं जिन पर बहारी तापमान का बहुत ज्यादा इंपक्ट होता है इनके शरीर में छोटे छोटे छेद होते हैं जिन से ये वह लेते हैं अपने सेंसर की मदद से ये पहले ही मालुम कर लेते हैं कि थंडी का मौसम आने वाला है और मगरमच ज्यादा ठंडी में नहीं रह सकते इसलिए सरदी में जब भी बर्फ पढ़ने लगती है तो मगरमच अपने आपको बर्फ के अंदर गाड लेते हैं क्योंकि बर्फ के अंदर मौजूद पानी का तापमान बाहर के मुकाबले ज्यादा गर्म होता है ऐसे में वो ऑक्सीजन लेने के लिए सिर्फ अपनी नाप को बाहर निकाले रखते हैं ऐसी हालत में अगर कोई मगरमच को पानी से बाहर निकालता है तो कोल्ड ब्लेडिड होने के कारण वो तुरंधी मर जाएगा लैसे क्या आपने कभी रियल में मगरमच को देखा है कमेंट करके जरूर बताना